नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. Cubase 13 के ऊपर ट्यूटोरियल चल रहा है। अभी Cubase 13 का जो सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन है उसके बारे में हम लोग बातचीत करेंगे। तो देखिए सब सब कुछ अपग्रेड हो रहा है, सब कुछ अपग्रेड होता जा रहा है। जैसे कि पहले विंडोज़ 10 था, उससे पहले विंडोज़ 7 था, 8 था, तो अभी 11 चल रहा है। अभी 11 का बाद अप्रैल महीने में नहीं नहीं तो मई महीने के अंदर 12 हो जाएगा विंडोज़ 12 वर्जन। तो ऐसा ऐसा करके अपडेट भी होता जा रहा है। उसका साथ साथ जो कंपनी जो डी ए डब्ल्यू निकालते हैं, मतलब जो कंपनी लोग इन्वेंट करते हैं, मतलब जो कंपनी लोग बनाते हैं डी ए डब्ल्यू को, तो वो भी थोड़ा अपडेट हो, होता जा रहा है। तो हम प्रो वर्जन के बारे में पहले बातचीत करेंगे, तो और आप लोगों को बोल देंगे सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन किधर से देखना चाहिए। छोटा सा वीडियो होगा, जस्ट हम कुछ बोल देना चाहिए। ऑपरेटिंग सिस्टम ये बोल रहा है सिक्सटी फोर बिट विंडोज़ 11 होना चाहिए और जिसका वर्जन टू टू एच टू ये वर्जन होना चाहिए। तो ये टू टू एच टू जो है, ये वर्जन कैसे आप लोगों को मिलेगा ना? नॉर्मली आप लोग अगर जाओगे पर्टिकुलरली विंडोज़ अपडेट में अगर जाओगे तो अपडेट में आप लोगों को मिल जाएगा टू टू एच टू, जिस लोगों का ओरिजिनल वर्जन विंडोज़ है तभी मिलेगा। और कुछ कुछ क्रैक वर्जन भी है जिसमें अपडेट होता है, मगर कभी ना कभी वो अपडेट नॉर्मली क्या होता है, ये तो कोई लोग करते नहीं है, बेसिकली ये थ्रू सर्वर होता है, ठीक है। जैसे कि एक क्रैक वर्जन में अगर विंडोज़ 10 चला रहा हो तो उसके बाद 11 दिया है, 11 अपडेट कर लिया है, अपडेट होता जाएगा होता जाएगा। कुछ कुछ टाइम पर ऐसा भी होता है एक साल का बाद, नहीं तो छः महीना आठ महीना दस महीना का बाद होता है क्या, अचानक से माइक्रोसॉफ्ट से एक ये चला आता है, नोटिस चला आता है, जैसे कि अभी ये विंडोज़ अपडेट नहीं होगा, एक क्रैक वर्जन है, ऐसा होता है। तो इसीलिए हम मेनली बोलना चाहते हैं जिसका पास विंडोज़ 11 है तो वो कर, कर सकते हो, और जिसका पास क्रैक वर्जन है वो नहीं कर सकते, ऐसा नहीं बोल रहा है, वो भी कर सकता है। तो नेक्स्ट जो है विंडोज़ 10 में भी चलेगा, वो भी टू टू एच टू और हायर होना चाहिए, मतलब मिनिमम रिक्वायरमेंट two two H two updated होना चाहिए। टू टू एच टू तभी होगा जब अपडेट होगा विंडोज़, तभी टू टू एच टू होगा। और कुछ कुछ क्रैक वर्जन मिलता है जिसमें टू टू एच टू दे के ही निकालते हैं, मतलब I S O version में निकालते हैं, उसको आप लोग थोड़ा सा इंस्टॉल कर सकते हो। उसके बाद ऑपरेटिंग सिस्टम मैक में अगर जाएंगे तो Mac O S Ventura and Mac O S Monterey, ये दोनों में ही चलेगा। उसके बाद एप्पल सिलिकॉन बेस्ड मैक, इसमें हम लोग नहीं जाएंगे क्योंकि ज़्यादातर लोगों का पास ये नहीं है। तो उसमें भी वेंचुरा है, और उसका साथ साथ मॉन्टेरी दिया हुआ है। मेन जो है सीपीयू कॉन्फ़िगरेशन, तो देखिए ये हमको बोला गया है, बहुत सारा लोग बोला है इसका मिनिमम सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन क्या है, आई फाइव फोर्थ जनरेशन होना चाहिए। मिनिमम फोर्थ जनरेशन सीपीयू अगर नहीं होगा, कैसे आप लोग देखोगे फोर्थ जनरेशन कैसे मालूम पड़ेगा जनरेशन फोर्थ है। जैसे कि सीपीयू का जैसे ए ट्वेल्व, उसके बाद ट्वेल्व कैसे हम लोग देखेंगे, ट्वेल्व थाउजेंड नाइन हंड्रेड इस टाइप का कुछ लिखा लिखा आएगा, इलेवन थाउजेंड नाइन हंड्रेड इस टाइप का कुछ लिखा आएगा। जो बिगिनिंग का जो पार्ट होता है वो पार्ट ही जनरेशन होता है। तो ये भी फोर थाउजेंड का आसपास होगा, फोर थाउजेंड नाइन हंड्रेड इस टाइप का हो सकता है, नहीं तो फोर से चालू होगा, मतलब पहले फोर रहेगा, तो वो मिनिमम होना चाहिए। आप लोग खुद देख सकते हो, माई Computer में राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में अगर जाओगे तो जनरेशन आप लोग देख सकते हो। और सीपीयू मैक में अगर जाएंगे तो Intel core i five later late to 2015 और लेटर, ठीक है, मतलब 2015 का होना चाहिए आ, और लेटर मतलब उसका बाद बाद में जो निकला है 2015, 16, 17 जो है सभी में चलेगा। सीपीयू कोर कितना होना चाहिए, एक कोर जो है पर्टिकुलरली अभी आप लोगों को मिलेगा, आप लोग देख सकते हो। बेसिकली सीपीयू के बारे में भी हम लोग बातचीत एक बार करेंगे, एक, एक डिटेल वीडियो देंगे, क्योंकि बहुत सारा लोगों का ये एक कन्फ्यूजन हो जाता है कौन सा सीपीयू हम लोगों को ऑडियो के लिए सबसे अच्छा बेहतर रहेगा, कौन सा सीपीयू ऑडियो के लिए सबसे अच्छा रहेगा और हम लोग काम कर सकते हैं, तो वो हम बोलेंगे। सीपीयू का क्या क्या देखना चाहिए, नॉर्मली जनरेशन देखने से ही होता नहीं है, उसका बाद भी सीपीयू का कुछ पार्ट रहता है वो भी हम लोगों को देखना चाहिए। तो वो ज़्यादा अगर होगा तो सीपीयू मोर पावरफुल होगा, वो अगर कम होगा तो इसीलिए आप लोग अगर सर्च करोगे जैसे कि इंटेल आई सेवन ट्वेल्व जनरेशन, बहुत सारा प्राइसिंग में आप लोगों को मिलेगा। किसी का प्राइस है थर्टी थाउजेंड, किसी का प्राइस है ट्वेंटी थाउजेंड, किसी का प्राइस है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। तो ये डिपेंड करता है ये सीपीयू का अंदर का बात है, बेसिकली इसका अंदर क्या क्या देखना चाहिए वो कॉन्फ़िगरेशन देखने से मालूम पड़ जाएगा। उसके बाद रैम मिनिमम एट जी बी होना चाहिए, minimum eight G B. Disk space मतलब आप लोगों का जो हार्ड डिस्क रहेगा वो वन टी वन जी बी होना चाहिए, वन जी बी। अभी तो जी बी का खेल नहीं हो रहा, अभी सब टी बी का खेल हो रहा है, तो ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वन जी बी कोई दिक्कत ही नहीं है, हो सकता है। और हार्ड डिस्क फ्री स्पेस चाहिए सेवेंटी फाइव जी बी। उसके बाद ये वाला बोला है hard disk free space core installation, core installation के लिए वन जी बी चाहिए, मतलब ये तो चाहिए ही चाहिए। और हार्ड डिस्क फ्री स्पेस ये भी सेवेंटी फाइव, मतलब सेवेंटी सिक्स जी बी मिनिमम चाहिए। उसके बाद आप लोगों का और भी ज़्यादा जीबी हो सकते हैं, प्रॉब्लम नहीं है। रेजोल्यूशन जो होगा मिनिमम डिस्प्ले रेजोल्यूशन, जो प्रॉब्लम बहुत सारा लोगों ने फंसा है cubase 12 में, जब आप लोग वेब एक्सपोर्ट करोगे, जिस लोगों का रेजोल्यूशन 1440 इंटू नाइन हंड्रेड नहीं है तो वो लोगों का वेब फाइल में नीचे में घुस जा रहा है, एग्जीक्यूट कर नहीं पा रहा है, मतलब उसको एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहा है, क्योंकि नीचे में चला जा रहा है, उसको छोटा विंडो छोटा नहीं बन रहा है। तो 1440 इंटू नाइन हंड्रेड रेजोल्यूशन में अगर आप लोग करोगे, जैसे कि हमारा अभी मशीन का जो रेजोल्यूशन हम दिखा दे रहा है, इसमें, इसमें मॉनिटर का रेजोल्यूशन जो है, अगर आप लोग डिस्प्ले सेटिंग में अगर जाएंगे तो इसमें अभी चल रहा है nine one nine two zero into one zero eight zero ऐसा चल रहा है, तो उससे ज़्यादा है, इसीलिए ये इस टाइप का हो रहा है, मतलब कोई दिक्कत नहीं होगा। इससे अगर कम होगा तो सेम प्रॉब्लम आप लोगों को होगा। नीचे web file, web file export करने का टाइम पर नीचे एक्सपोर्ट ऑप्शन नहीं मिलेगा। Graphics minimum, graphics card with native Windows 10 support, मतलब ग्राफिक्स कार्ड कोई भी नहीं रहेगा फिर भी चलेगा, और ग्राफिक्स कार्ड अगर रहेगा तो एनवीडिया मिनिमम 700 सीरीज़ होना चाहिए। मिनिमम 700 सीरीज़ जैसे कि seven, seven fifty five, seven five zero, seven nine zero, seven eight zero, eight hundred, मतलब इससे कम नहीं होना चाहिए। 690 का ग्राफिक्स कार्ड अगर लगाएंगे एनवीडिया सीरीज़ का नहीं चलेगा, मतलब वो सपोर्ट नहीं करेगा। ग्राफिक्स मैक में तो ग्राफिक्स मैक जो नॉर्मल है वही मैक का जो ग्राफिक्स है वही सपोर्ट करेगा। अच्छा, ओएस कंपेटेबल ऑडियो हार्डवेयर ये सपोर्टिंग है। ASIO compatible audio hardware recommended for low latency performance, मतलब ये इसको बोलना चाहते हैं बेसिकली ये जो पॉइंट दिया गया है विंडोज़ में अगर हम लोग चलाओ, हम लोग चलाएंगे तो इसका एक साउंड कार्ड एक्सटर्नल होना ज़रूरी है। मतलब विंडोज़ का जो साउंड है, विंडोज़ का जो चिप है, तो उससे बेहतर होगा अगर हम लोग लो लेटेंसी वाला कोई परफॉर्मेंस हार्डवेयर लेंगे तो वो बेहतर है। उसके बाद licence management, licence Steinberg licence, licensing account based. अभी पहले पहले जो डोंगल बेस्ड चल रहा था अभी अकाउंट बेस्ड हो गया। मतलब अगर परचेस अगर करोगे और किसी ने अगर 11 से 12 करेगा, 12 से 13 करेगा, तो ये इसका भी अपग्रेडेशन आप लोग ये लिंक डिस्क्रिप्शन में हम दे देंगे, तो उसमें नहीं तो आप लोग steinberg डॉट नेट खोल कर देख सकते हो। तो लाइसेंस मैनेजमेंट जो है अभी हो गया है, डायरेक्टली ऑनलाइन बेसिस में हो गया। अभी डोंगल का कोई ऑप्शन उठा दिया, मतलब 11 तक डोंगल था, 12 से डोंगल हटा दिया है। Internet connection for licensing activation, मतलब एक्टिवेशन कनेक्शन करने के लिए आप लोगों को लाइसेंस uh, करने के लिए इंटरनेट होना ज़रूरी है। Account high account sign up and product registration, installer download, मतलब इंस्टॉलर को डाउनलोड करना पड़ेगा, उसके बाद डायरेक्टली उसी से ही डायरेक्ट उसका सर्वर से आप लोगों का मशीन में इंस्टॉल हो जाएगा अगर आप लोग सॉफ्टवेयर ऑनलाइन में खरीदोगे तो। लास्ट में नोट्स दिया है, the software version does not support 32 bit plugin V S T two. देखिए हम पहला वीडियो में ही बोल दिया है V S T two plugin ये सपोर्ट नहीं करता है। Only run in Rosetta two mode on Apple, Rosetta two mode Apple में होता है। Silicon Mac, Cubase does not support V S T two when running native on Apple Silicon Macs. जैसे कि वी एस टी टू कोई भी अगर प्लगइन होगा इसमें सपोर्ट नहीं करेगा। ये है प्रो वर्जन का और आर्टिस्ट वर्जन का आप लोग बोल सकते हो। ये है कॉन्फ़िगरेशन, ये होना चाहिए तब भी Cubase 12 चले, 13 चलेगा, नहीं तो नहीं चलेगा। Thank you for watching this video. Actually ये एक बोलना चाहिए था इसीलिए हम बोल दिया है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जल्दी आ रहा है। Thank you.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Sound Knowledge को और करें अपने music कॉम्पोजिशन का सपना साकार। Download the app now.